नमस्कार, मैं अमन त्रिपाठी हूं और आप सबका बहुत बहुत स्वागत है AIPPA में। AIPPA मतलब All India Progressive Politics Association, जहां बात होती है जन सरोकार की, जहां बात होती है जनता से जुड़े हुए मुद्दों की। AIPPA जो बात करता है प्रगतिशील राजनीति की। और आज हमारे साथ इन्हीं सब विषयों पर बातचीत करने के लिए मौजूद हैं AIMIM पार्टी के सिराथू विधानसभा दो सौ इक्यावन के प्रत्याशी शेर मोहम्मद उर्फ शेरू, जो कि जिला पंचायत सदस्य भी हैं। जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है AIPPA में।
सबसे पहले मैं AIPPA टीम को धन्यवाद देना चाहता हूँ अपनी पार्टी की तरफ से, AIM के तरफ से।
जी, आप ये बताइए, आपके जो फायर ब्रांड लीडर हैं ओवैसी साहब, ठीक है, आप उनकी पार्टी से प्रत्याशी हैं और चुनाव लड़ रहे हैं, आपको उनके अंदर ऐसी कौन सी खूबी दिखी, उनकी पार्टी की ऐसी कौन सी विशेषता दिखी जो आप इस पार्टी से जुड़कर चुनाव लड़ना चाहते हैं?
हमारे पार्टी के जो मुखिया हैं असदुद्दीन ओवैसी साहब, वो गरीब मजलूमों की हिदायत की बात करते हैं और हक की लड़ाई लड़ रहे हैं, संविधान की बात करते हैं।
अच्छा, आप यदि यहाँ से चुनाव जीत जाते हैं और विधायक बन जाते हैं तो आप किस तरह का विकास करेंगे सिराथू में जो खास रहेगा सिराथू के लिए?
सिराथू में इंशाल्लाह मेरी सोच ये है कि जो गरीब यतीम है, मेरी ये सोच है, मैं ये सोच लेके निकला हूँ फील्ड में, मैदान में। जनता अगर यहाँ की मुझे चुनेगी तो इंशाल्लाह कहने का मौका नहीं दूंगा। सारे जनता, अपनी विधानसभा की जनता को मैं बहुत खुश रखूँगा, ये यकीन से बोलता हूँ मैं।
अच्छा, आप प्रतिदिन फील्ड में जाते हैं, लोगों से मुलाकात करते हैं, तो आपको किस तरह का फीडबैक जनता से मिल रहा है, क्या रुझान मिल रहा है, जनता आपका कितना समर्थन करेगी?
जनता तो बहुत अच्छा रिस्पांस दे रही है, क्योंकि क्षेत्रीय मैं सयारा से बिलोंग करता हूँ और क्षेत्र का हूँ। जनता यही चाह रही कि अपने क्षेत्र का नेता हो कोई जो गरीब मजलूमों की सुने और उनकी मदद करे।
आप एक जिला पंचायत सदस्य भी हैं, आप किस तरह से लोगों से मुलाकात करते हैं और क्या जरिया है आपका जनता से संवाद करने का?
अभी जिला पंचायत फ़िलहाल मैं पाँच महीना हुआ हूँ और पाँच महीने के अंदर ये आप समझ लीजिए कि तीन चार विकास अभी मैंने किया है। चार जगह की रोडें का काम चालू है और दो तीन दिन के अंदर अंदर हमारी लाइट भी आ रही है। गांव-गांव में लाइट भी लगवाएंगे और कोई भी बीमारी आजारी पड़ती है तो लोगों के दुख सुख में मैं पहुंचता हूँ।
अच्छा, जो आज की राजनीति है जिसमें जाति, धर्म, मजहब यह सब बहुत मायने रखता है और इन सब बिंदुओं पर ही चुनाव अधिकतर होते हैं, आपको क्या लगता है यह कितना सही है?
जात पात तो मेरे ख्याल से ये गलत है और ये सोचना भी गलत है। हर इंसान एक है, हम भाई भाई ये जो मुद्दे उठाते हैं ये गलत है।
जी किस तरह के मुद्दे चुनाव में होने चाहिए?
जी। मुद्दे तो चुनाव में कोई मुद्दे नहीं, मुद्दे तो उखाड़ोगे तो बहुत से मुद्दे आएंगे, लेकिन एक अपना एक सोच खुद बनाना चाहिए इंसान को कि हमको क्या करना है। अगर हम बनेंगे, हमारे ऊपर भी बनने के बाद लोग मुद्दे उठाएंगे, लेकिन नहीं, हर एक आदमी हर एक चीज़ की ख्वाहिश नहीं पूरी कर पाता, कोई भी आदमी हो, लेकिन किसी की बुराई नहीं करते हम। अगर हम बनेंगे, हम अपना खुद दिखाएंगे कि हम क्या हैं।
आप जब चुनाव लड़-, लड़ने जा रहे हैं, लोगों से बात कर रहे हैं, तो ये बताइए आपके प्रमुख एजेंडा क्या है आपकी पार्टी और आपका?
हमारे पार्टी का एजेंडा ये है, गरीब मजलूम इन लोगों का कोई मतलब विकास नहीं मिलता। हमारे ओवैसी साहब का कहना है यहाँ देश में नौकरियां नहीं मिल रही है। लोगों की यही सोच है, पढ़े लिखे लड़के टहल रहे हैं, बहुत से नौकरियां नहीं मिल रही, बेचारे टहल रहे हैं। तो बस यही सोच है, इसी मुद्दे पे हमारी टीम काम कर रही है, हमारी पार्टी आई हुई है। अभी इंशाअल्लाह यहाँ अगर हम लोगों को कामयाबी मिलेगी, लोगों के लिए सोचेंगे और नौकरियां दिलवाएंगे।
अच्छा, चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद आपका हमसे बातचीत करने के लिए।
शुक्रिया, thank you.